नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप न्यू यूट्यूबर हैं, आप अपने वीडियो अच्छे से शूट कर लेते हैं, लेकिन उस शूट करते समय video में कुछ अनवांटेड पार्ट होते हैं जो आप रिमूव करना चाहते हो। तो दोस्तों आज की video में बताने वाला हूं कि आप अपनी video को किस तरह अच्छे से एडिटिंग कर सकते हैं, किस तरह से आप अपनी video में से अनवांटेड पार्ट जो है, जो आप नहीं चाहते, अनचाहे जो भाग होते हैं, जो आपके कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं, हम video बनाते हैं कुछ मिस्टेक्स भी हो जाती हैं, हमें उनको रिमूव करना होता है, तो उनको video में से कट करना होता है। तो आज की video में यही बताने वाला हूँ कि आप अपनी video में से कैसे वो अनवांटेड पार्ट जो है कट कर सकेंगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ video में, video को बिल्कुल स्किप ना कीजिए, video को एंड तक देखिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाली video आप सबसे पहले देख सकें। दोस्तों शुरू करते हैं आज की video. प्ले स्टोर पर बहुत सारे video editing ऐप हैं जो आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं मोबाइल से video editing करने के लिए Kinematser का यूज़ करता हूं। अगर आपके पास Kinematser नहीं है तो आप अपने प्ले स्टोर में जाकर Kinematser को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं जल्दी जल्दी Kinematser ओपन करके उसमें वीडियो इंसर्ट करके आपको बताता हूं कैसे आप video में से अनवांटेड पार्ट कट कर सकेंगे। तो उसके लिए मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर ले चलता हूँ। तो दोस्तों मैंने Kinematser में जो video हमने एडिट करनी है, डेमो के लिए मैंने वीडियो अपनी Kinematser में इंसर्ट कर लिए। दोस्तों अभी मैं आपको प्ले करके दिखाता हूं, आप देखेंगे कि शुरू का पार्ट जो है जहां पे मैं चेयर पे आके बैठता हूं वो मेरे लिए अनवांटेड है। जहां से मैं कंटेंट पे बोलना शुरू करता हूं वहां तक के मेरी video मेरे लिए अनवांटेड पार्ट है, अनचाहा भाग है, तो उसको हमें कट करना होगा। उसलिए मैं उसको स्क्रॉल करके जहाँ तक का पार्ट है, जहाँ से मैं बोलना शुरू कर रहा हूँ वहाँ तक का पार्ट मेरे लिए अनवांटेड है, तो वहाँ तक देख दोस्तों देख रहे हो यहाँ तक का पार्ट मेरे लिए अनवांटेड था। इसके लिए आपको उस लेयर को सिलेक्ट करना है, उसके बाद ट्रिम पे क्लिक करना है और आपने ट्रिम लेफ्ट कर देना है। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं कि जो video का लेफ्ट पार्ट था जो अनवांटेड था मेरे लिए वो अभी कट हो गया है। तो दोस्तों मैं अभी आपको प्ले करके दिखाता हूँ, जो पहले का मैं चेयर पे आके बैठ रहा था वो पार्ट अभी कट हो गया है। तो अभी देख रहे हो अभी मैं सीधा कंटेंट पे बोलना शुरू कर रहा हूँ, वहाँ से video शुरू होगी।
नमस्कार दोस्तों। दोस्त।
इस तरह दोस्तों आपकी video में जो स्टार्ट में है आप उसको ट्रिम लेफ्ट से कट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके video में अगर एंड में कुछ पार्ट है जो कि आपके लिए अनवांटेड है तो आप उसको भी कट कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मैं आपको प्ले करके दिखाता हूं कि मैं video में चेयर से उठ के जा रहा हूं तो लास्ट में ये पार्ट जो है मेरे लिए अनवांटेड है। video में जहां तक मैं कंटेंट पे बोल रहा हूं वहां तक का पार्ट हमें video में रखना होता है। उसके लिए दोस्तों आपने स्क्रॉल करके जहां से आपने video में कट तक का पार्ट आपने कट करना है वहां पर तक स्क्रॉल करके लाना। उसके बाद आपने वीडियो लेयर को सिलेक्ट करके ट्रिम राइट कर देना है। तो ट्रिम राइट करेंगे, आपके राइट साइड का जो पार्ट है वो कट हो जाएगा। तो इस तरह दोस्तों आप वीडियो स्टार्ट में और वीडियो एंड में जो आपका अनवांटेड पार्ट है आप उसको कट कर सकते हो। तो अगर आपके में video के बीच में भी कोई अनवांटेड पार्ट है तो आप उसको कट करना चाहते हो तो आपको अपने video को स्क्रॉल करके या प्ले करके जहाँ से आपका अनवांटेड पार्ट है वहाँ तक लेके आना है। जैसे आप अभी देख रहे हैं कि मैं अपनी video में माइक को सेट कर रहा हूँ, मेरे लिए अनवांटेड पार्ट है, तो दोस्तों आपको वहाँ तक आपको स्क्रॉल करके लाना है। उसके बाद आपने वीडियो लेयर पर सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपने ट्रिम और स्प्लिट पे करना है, उसके बाद स्प्लिट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप देखेंगे आपकी वीडियो दो पार्ट में डिवाइड हो गई है। अगर आपने जिस पार्ट से भी आपने वीडियो को कट करना है, आपने उस वीडियो के पार्ट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपने उस वीडियो पा-, उस पार्ट के लेफ्ट या राइट में कहाँ से आपने कट करना है उस हिसाब से आपने ट्रिम लेफ्ट, जैसे मैं लेफ्ट कर देता हूँ तो आप देखेंगे जो पार्ट मैंने बीच में से कट करना था वो बीच में से कट हो गया। दोस्तों इस तरह आप अपने वीडियो के स्टार्ट में, एंड में और बीच में अपने वीडियो का अनवांटेड पार्ट को कट कर सकते हैं और अपने वीडियो को अच्छे से एडिटिंग कर सकते हैं। अच्छे से एडिटिंग करने से आपकी वीडियो की क्वालिटी अच्छी होगी, आपकी वीडियो ऑडियंस को अच्छी लगेगी, जिससे आपके वीडियो पे ज़्यादा व्यू आएंगे। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नई video में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।